संत निरंकारी मिशन के द्वारा आज एक हज़ार से ज़्यादा संस्थानों पर जल आधारित संरचनाओं पर एक अभियान चलाया गया, जिसमें 730 शहरों में इसकी शुरुआत की गई। बाबा हरदेव जी के जन्म दिवस पर समाज को जीवन पर्याप्त अनेक कार्य के लिए उन्हें स्वच्छता एवं वृक्षारोपण अभियान के आरंभ किया गया और उन्हीं की शिक्षाओं से प्रेरणा लेते हुए प्रत्येक वर्ष इस वर्ष इस कार्य को किया जाता है। संत निरंकारी मिशन के द्वारा निरंकारी सतगुरु माता योजनाओं का आयोजन किया जाता है। इसके तहत आज झज्जर ज़िले में भी सभी ब्रांचों में संत निरंकारी मिशन के साथ संगत के द्वारा जल संरचनाओं की सफ़ाई का अभियान चलाया गया, जिसमें दुबलधन व दुजाना के जलघरों में सफ़ाई की गई। तथा ब्रांच में बेरी सुप्रसिद्ध मंदिर, माता श्री भीमेश्वरी मंदिर में भी सफ़ाई अभियान कराया गया। निरंकारी भक्त के द्वारा सफ़ाई अभियान चलाया जा रहा है। इस परियोजना में सफ़ाई अभियान का उद्देश्य जल संरक्षण व इससे बचाव हेतु अनेकों योजनाओं के बारे में लोगों को बताया गया। साथ ही उन्होंने बताया कि निरंकारी हरदेव महाराज के जन्म दिवस पर ये योजनाएँ चलाई गई ताकि लोगों को जन संरक्षण के बारे में पता हो, ताकि सफ़ाई व्यवस्था वो बेहतर रख सके। आज के समाज ऐसा तो है कि वो अपने घरों की तो सफ़ाई करता है, लेकिन गली में वो कूड़ा डाल देते हैं। साथ ही हमारे पार्क हों या अन्य संस्थाओं हो, वहाँ पर कचरा पड़ा रहता है। तो हमारी संस्थाओं के द्वारा उन लोगों को जागरूक किया जाता है तथा महाराज के जो प्रवचन है वो हमें ये बताते हैं कि मन को साफ करने के साथ साथ हमें सड़कें व वातावरण को स्वच्छ रखना चाहिए ताकि पॉजिटिव एनर्जी हमारे बीच रहे। साथ ही गुरु महाराज हमें सदैव ये बताते हैं कि अपने अंदर आत्मा में झाँक कर देखें, हमें कहीं घूमने की ज़रूरत नहीं। जब हम अपने आप में सुधार करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है पूरा समाज हमारे साथ एकजुट खड़ा रहेगा। उन्होंने बताया कि लगातार गुरु महाराज हमें अच्छी शिक्षाएँ देते हैं, साथ ही अच्छी संगत के बारे में बताते हैं, लोगों का भला करें, साथ ही गरीब व्यक्तियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहें। जो शिक्षा के अभाव में लोग इस तरह की बातें करते हैं उन्हें शिक्षित होना चाहिए। साथ ही जो फाइनेंशियली कमज़ोर हैं उन्हें लोग मदद कर कर उन्हें कुछ पैसा भी दें ताकि लोग आगे बढ़ सकें। साथ ही उन्होंने बताया जल हमारा जीवन है, लोगों को जल बचाव के बारे में आज हम लोग एक मिशन के तौर पर बता रहे हैं। गुरु महाराज के द्वारा जो उपदेश हमें दिए गए हैं हम लोगों को बताते हैं। साथ ही हम मिशन के तहत जो अच्छे काम होते हैं उन्हें करते हैं और लोगों को यह बताने का प्रयास कर रहे हैं कि सफाई के साथ साथ जल बचाव हमारे जीवन का अहम हिस्सा है और जल संरक्षण हमारे अति महत्वपूर्ण कामों में से एक है, क्योंकि जल है तो जीवन है।
ये प्रोजेक्ट जो है सरकार ने चलाया हुआ है और निरंकारी मिशन इसके सहयोग में है, जिससे स्वच्छ जल का मतलब है कि संसार में पूरे में स्वच्छ जल मिलता है, स्पेशली हमारे भारत देश के लिए। तो हमारे यहाँ जो बीमारियाँ हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। ऐसी स्वच्छ मन की बात आती है तो ये मिशन जो निरंकारी मिशन है, ये भी इसी काम को कर रहे हैं। ये सभी के मनों में इस परमात्मा का वास करा रहे हैं। जब परमात्मा का वास होगा तो मन भी शुद्ध हो जाएगा। कहते हैं कि निर्मल मन जन सोई मोहि पावा, मोहि छल छिद्र कपट नहीं बावा। जब मन निर्मल हो जाता है तो इसको जो है परमात्मा की प्राप्ति होती है। यहाँ पे वही चीज़ें मिशन के अंदर सिखाई जाती हैं कि यहाँ पे अपना परमात्मा को जानो, अपनी पहचान करो और अपनी भक्ति को पूर्ण करो। इस जीवन में आप आए हो संसार में, तो ये निरंकारी बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का बहुत बड़ा अभियान चला था। वो चाहते थे कि पूरा संसार जो है इस मिशन को जाने और अपने आप को पहचाने। Who am I, from where I have come in this world, what for I came in this world, where I will go after leaving this world. तो ऐसा अभियान इस मिशन ने भी चलाया हुआ है और हम सरकार के साथ हैं। और सरकार का जो मिशन है अमृत प्रोजेक्ट, ये स्वच्छ जल और स्वच्छ मन दोनों सरकार भी चाहती है और ये मिशन भी पूर्ण सहयोग के साथ सरकार से जुड़ा हुआ है।
जल हमारे जो संत महात्मा हैं निरंकारी मिशन मंडल से, क्योंकि जब हम उसको साफ करते हैं तो चर, संतों के चरण वहाँ डलते हैं तो पानी भी अमृत हो जाता है। तो माता जी चाहती है कि सभी पूरा युग पूरा संसार सुखी हो। कैसे सुखी होगा वो जब हम स्वच्छ जल पिएंगे। बाबा जी कहते थे अक्सर कि प्रदूषण अंदर हो चाहे बाहर हो, दोनों जगह ही खराब होता है। तो ये पोल्यूशन है, चाहे जल का हो चाहे वायुमंडल का हो चाहे किसी ध्वनि पोल्यूशन हो, सब तरह का पोल्यूशन जो अति होती है खराब होती है। तो माता जी चाह रही है कि सरकार के साथ मिलके इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए कि सभी संत अच्छा स्वच्छ जल पिए, सभी संसार सुखी रहे, अमृत में हमारा जो जल है वो बन जाए। इस तरह से कोई भी हमारे अंदर बीमारियां न रहें, सब तरह से हमारा तन मन स्वस्थ रहे। तो माता जी हमारी यही कामना करी है, चाह रही हैं।
स्वच्छ जल तो जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है कि स्वच्छ का मतलब साफ, साफ पानी अगर होगा तो हमारा स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। और मन का मतलब ये है कि अगर मन को हम किसी धार्मिक आस्था से जोड़ देते हैं, भाई सतगुरु के चरणों में जोड़ देते हैं, जैसे कि सुदीक्षा जी महाराज हैं, इनके चरणों में जोड़ देते हैं, सत्संग के द्वारा जो है मन स्वच्छ हो जाता है। तो स्वच्छ जल और स्वच्छ मन की जो तुलना वो की गई है, तो इससे एक जो बहुत ही सुहावना वो हो जाता है कि मन भी स्वच्छ हो और स्वच्छ जल भी हमें पीने के लिए मिले, यूज़ करने के लिए मिले।
इसके बारे में भारत सरकार आज़ादी के अमृत महोत्सव मना रही है पिचहत्तरवां। तो वो उसी सरकार के साथ सरकार की श्रृंखला में ही निरंकारी मिशन ने भी आज गुरु पूजा दिवस के उपलक्ष्य में कि बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का जन्मदिन दिन है, वो जो हर साल मनाया जाता है, जिसमें सफाई अभियान, पौधारोपण और ये क्या नाम है ब्लड डोनेशन कैंप ये किया जाता है। तो आज भी सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की असीम कृपा से और दिशा निर्देश अनुसार पूरे वर्ल्ड के अंदर निरंकारी मिशन ये जो प्रोजेक्ट अमृत है, सरकार के साथ मिलकर के मनाया जा रहा है, जिसमें पूरे वर्ल्ड के अंदर 1100 प्लस जो है ना लोकेशन है और 700 सिटीज हैं और क्या नाम है चौबीस सत्ताईस सत्ताईस यूटी हैं, उनके अंदर हर जगह जो है ना ये पूरे वर्ल्ड के अंदर आज स्वच्छ जल स्वच्छ मन अभियान जो है ना मनाया जा रहा है। और यहाँ जिला झज्जर की अगर बात की जाए तो इस जिला के अंदर भी ब्रांच दुबलधन में और दुजाना में वाटर वर्क्स में जो टैंक हैं उनकी सफाई की जा रही है, जो गंदगी है उनके अंदर वो निकाली जा रही है। और ब्रांच बेरी के अंदर जो ऐतिहासिक मंदिर है माता भीमेश्वरी देवी का, उसके साथ एक ऐतिहासिक तालाब है, जोड़ है, जो लोगों की पूजा का, श्रद्धा का, आस्था का केंद्र है, उसे की सफाई बेरी ब्रांच के द्वारा की जा रही है। जोड़ के चारों तरफ जितनी भी गंदगी है वो निकाली जा रही है। और यहाँ झज्जर में
स्वच्छ मन के बारे में पूछना चाहूँगा, स्वच्छ मन के बारे में क्या?
स्वच्छ मन है, यदि स्वच्छ जल ही नहीं होगा तो हमारा स्वच्छ पानी हम कैसे पिएंगे? तो स्वच्छ जल होगा तो स्वच्छ मन भी स्वच्छ रहेगा। हाँ जी।